नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CricBrain यूट्यूब चैनल पर। India और ऑस्ट्रेलिया के बीच जो फिफ्थ टी ट्वेंटी मैच खेला जाएगा उसके बारे में हम वीडियो के अंदर डिस्कशन करने वाले हैं। हर एक प्लेयर के बारे में डिटेल में जानने की कोशिश करेंगे, किस प्लेयर को किस कंडीशन में रखना बेहतर है, क्या एक बार फिर से श्रेयस अय्यर जल्दी विकेट खो देंगे या आज कैप्टन की बढ़िया चॉइस है, ऑस्ट्रेलिया से कौन से डिफरेंट प्लेयर्स हमें ट्राई करना है, कौन से डेथ बॉलर्स आज विकेट्स लेते हुए नजर आएंगे, सब कुछ हम डिस्कस करेंगे एक ही वीडियो के अंदर। तो वीडियो को आप स्किप मत करना, लास्ट तक अगर आप मेरे साथ बने रहते हैं, स्मॉल लीग के साथ साथ कुछ ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशंस भी हम देखेंगे। पसंद आए तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो, चैनल के साथ अगर पहली बार जुड़ रहे हो तो सब्सक्राइब करके आप नोटिफिकेशन भी ऑन कर सकते हो। चलिए सीधा मैच के बारे में बात करेंगे। उसके पहले मैं आपको बता दूं, जो भी दोस्त अभी तक हमसे टेलीग्राम पे कनेक्ट नहीं हुआ है, आप टेलीग्राम चैनल पे आ सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से जाके आप ज्वाइन कर सकते हो टेलीग्राम पर। और साथ ही साथ कॉमेंट में भी फर्स्ट कॉमेंट आपको पिन मिलेगा, उस पर टैप करके भी सीधा टेलीग्राम पे आ सकते हैं। क्या फ़ायदा है टेलीग्राम पे आने का भाई, जो फाइनल टीम रहेगी ना, टॉस के अकॉर्डिंग, कंडीशन के अकॉर्डिंग, कैप्टन वाइस कैप्टन हम किसके साथ जा रहे हैं, किसके डेथ बॉलर्स रख रहे हैं, वो सारा अपडेट आपको टेलीग्राम पे मिलेगा। तो I hope आप ऑलरेडी ज्वाइन कर चुके हैं, नहीं किया है तो ज्वाइन कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगा। चलिए शुरुआत करेंगे दोस्तों पिच रिपोर्ट के साथ। वेन्यू की बात करें, चिन्ना स्वामी स्टेडियम में मैच है जो कि बैंगलोर में है, और यहाँ की पिच रिपोर्ट आपको पता होगा यार, आईपीएल के भी काफ़ी सारे मैच होते हैं, बैंगलोर के भी काफ़ी सारे मैच होते हैं, आरसीबी की मैं बात कर रहा हूँ, बहुत ज़्यादा रन्स यहाँ देखने को मिलते हैं। बैटिंग फ्रेंडली सरफेस है। वर्ल्ड कप में भी आपने देखा है पचास ओवर्स का जो मैच था लगभग साढ़े तीन सौ चार सौ बन रहे थे। यहाँ पे दोस्तों लगभग सेम ही तरह की सरफेस यहाँ पे रहने वाली है और साथ ही साथ बैटिंग फ्रेंडली है। तो एक बार फिर से आप दो सौ मान के चल सकते हैं। यहाँ पे आप देख भी सकते हो बैटर्स फ्रेंडली सरफेस है, साथ ही साथ स्पिनर्स और सीमर्स को थोड़ा बहुत सपोर्ट है। जहाँ तक मेरा मानना है भाई, पेसर्स थोड़ा सा बेहतर करते हुए नजर आ सकते हैं, क्योंकि शुरुआत में हल्का सा मूवमेंट देखने को मिलेगा। साथ ही साथ आप डेथ बॉलर्स भी देखते हैं, ज़्यादातर पेसर्स ही डेथ बॉलिंग करते हुए नजर आते हैं, तो पेसर्स आपकी टीम में रहना चाहिए। साथ ही साथ जिनका क्वालिटी बॉलर है, जो स्पिनर है, जिनका फॉर्म अच्छा चल रहा है, वो भी आप अपनी टीम में लेके चल सकते हो। 155 एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर है, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग यार जो भी टीम फर्स्ट बैट कर रही है ना दो सौ टच कर सकती है। ऑस्ट्रेलिया भी वीक नहीं है, भले ही उनके कुछ नए खिलाड़ी खेल रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद उतनी वीक तो नहीं है भाई। एक सौ अस्सी से दो सौ के बीच ऑस्ट्रेलिया भी बना सकता है, और India का आपको पता ही है। बाकी यहाँ पे देख लेते हैं लास्ट जो मैच है लास्ट ईयर खेला गया था बाईस सितंबर दो हज़ार बाईस को, यहाँ पे India ने एक सौ चौंतीस बनाया और अफ्रीका ने आसानी से चेस कर लिया केवल सत्रह ओवर्स के अंदर। छह विकेट पेसर से निकाले, तीन विकेट स्पिनर। उसके पहले India ने बनाए थे एक सौ नब्बे, ऑस्ट्रेलिया ने चेस कर लिया। उसके पहले India ने दो सौ दो बनाए, इंग्लैंड उसे चेस नहीं कर पाए। तो तीनों मैचेस देखोगे, एक मैच में जरूर India कोलैप्स हुआ है, बाकी दोनों मैचेस के अंदर बढ़िया स्कोर हुआ है। साथ ही साथ पेसर्स ने थोड़े से ज़्यादा विकेट्स निकाले हैं, तो पेसर्स आपकी टीम में रहना चाहिए। एक बार फिर से जो भी टीम टॉस जीतेगी वो थोड़ा सा चेसिंग का डिसीजन लेगी, क्योंकि चेसिंग कंपेरेटिवली आसान है। हेड टू हेड की बात करें, तीस मैचेस के अंदर India अठारह मैच जीता हुआ है और ऑस्ट्रेलिया ग्यारह मैचेस जीत चुका है। ठीक है, लास्ट मैच आपको याद ही है, India ने सिर्फ एक सौ पचहत्तर बनाए हुए थे और काफ़ी कम स्कोर वो लग रहा था, लेकिन इसके बावजूद India ने डिफेंड किया बहुत बढ़िया तरीके से, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया अपनी बेस्ट टीम के साथ नहीं खेल रहा था। अगर लास्ट मैच में मैक्सवेल होते ना तो मैच फिर भी फंस जाता, और मुझे लग रहा है मैक्सवेल होते तो वो मैच लेके जाते लेके जाते ऑस्ट्रेलिया बिल्कुल जीत सकता था लास्ट मैच के अंदर। मैक्सवेल नहीं थे, अब उसमें भाई हमारी कोई गलती नहीं है, मैक्सवेल नहीं है तो इंडिया ने मैच को आसानी से जीत लिया है। चलिए यहाँ पे दोस्तों बात करें इंडिया की पॉसिबल इलेवन सेम ही रहेगी, ज़्यादा चेंजेस होंगे नहीं। लास्ट मैच है सीरीज़ का और इंडिया सीरीज़ जीत भी चुका है, तो हो सकता है किसी एक आध प्लेयर को मौका ना मिला हो तो उसको मौका दिया जाए, लेकिन मेरी नज़र में ऐसा कोई प्लेयर आ नहीं रहा जिसको मौका ना मिला हो, लगभग सभी को मौका मिल चुका है। तो सेम ही प्लेइंग इलेवन रहेगी। लास्ट मैच में बढ़िया तरीके से विन भी किया है तो चेंजेस बनते नहीं है। बाकी शुरुआत करेंगे हम यहाँ पे यशस्वी जायसवाल के साथ। चार मैचेस में 114 रन बनाए 28 के एवरेज के साथ। बढ़िया जा रहा है यार, सीरीज अच्छी जा रही है, ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट बढ़िया कर रहा है, साथ ही साथ चौंतीस का एवरेज ओवरऑल है। लास्ट मैच में भी 37 बना दी, उसके पहले छः रन 53 21, तो एवरेज स्कोर आपको करके दे रहे हैं। प्लस पॉइंट क्या है यार, हॉट स्पॉट पे खड़े होते हैं जहाँ पे इनके पास अच्छे खासे कैचेस आते हैं। लास्ट मैच में भी दो कैचेस पकड़े, उसके पहले भी आप देखो एक आध कैच तो डेफिनेटली आता है, तो थोड़े बहुत पॉइंट वहाँ से मिल जाते हैं। बाकी बैटिंग आप देखते हैं ताबड़तोड़ है, कुछ चौके कुछ छक्के, दस एक बॉलें खेल गए तो बीस एक रन बना के आपकी टीम में डेफिनेटली बैठ जाएंगे। तो टीम में डेफिनेटली रखो। कैप्टन वाइस कैप्टन मैं उतनी बेहतर चॉइस नहीं समझ रहा हूँ क्योंकि थोड़े से रिस्की रहते हैं, तो सिर्फ टीम में रखो, ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन आप कर सकते हो। ऋतुराज गायकवाड़ 71 का एवरेज, सैंतीस का ओवरऑल एवरेज है। लास्ट थ्री मैचेस देखो यार, बहुत बढ़िया किया है, हाईएस्ट रन स्कोरर है सीरीज के अंदर। पहले मैच में रन आउट हुए जीरो पे, उसके बाद लगातार अच्छा किया है। आज के मैच में भी कैप्टन वाइस कैप्टन की बढ़िया चॉइस बन रहा है, आप बिल्कुल जा सकते हो। और जो इस तरीके के प्लेयर होते हैं ना, जो शुरुआत में थोड़ा सा डिफेंसिव खेलते हैं, बाद में अटैकिंग अप्रोच दिखाते हैं, वो ज़्यादातर आपको कैप्टन के लिए बढ़िया चॉइस नजर आते हैं। एकदम कंसिस्टेंट है और बीस तीस रन फिर से कर जाएंगे। तो कैप्टन वाइस कैप्टन अगर आपको रखना है, एकदम सेफ जाना है तो गायकवाड़ के साथ जा सकते हो। श्रेयस अय्यर दस का एवरेज ऑस्ट्रेलिया के सामने, ओवरऑल थर्टी का एवरेज है। रिसेंट फॉर्म टी ट्वेंटी I के अंदर खराब है, बाकी वर्ल्ड कप आपको पता है भाई, one of the best player world cup में इंडिया की तरफ से ये थे। श्रेयस अय्यर ने बहुत बड़े बड़े शॉट्स लगाए थे। तो आज के मैच में श्रेयस अय्यर का मुझे कमबैक होता हुआ नजर आ रहा है। ज़्यादातर फेल नहीं होते हैं और बैटिंग ऑर्डर भी आप देखो वन डाउन है, इनके लिए बिल्कुल सही बैटिंग ऑर्डर है। आपको आते से ही ना हिटिंग करनी है ना आपको बहुत बड़े बड़े शॉट्स लगाने हैं, आराम से आप इनिंग्स को बिल्ड करके बढ़िया पारी खेल सकते हो। तो श्रेयस अय्यर डेफिनेटली टीम में रहेंगे। आज अगर डिफरेंट आपको कैप्टन वाइस कैप्टन करना है तो श्रेयस किया जा सकता है, बिल्कुल किया जा सकता है, बड़े प्लेयर है, कुछ अच्छा आपको करके दे सकते हैं। सूर्य कुमार यादव छत्तीस का एवरेज ऑस्ट्रेलिया के सामने, ओवरऑल 45 का एवरेज। रिसेंट फॉर्म तीनों मैचेस में अच्छा किया था और लास्ट मैच पहला मैच फेल हुए और आज के मैच में फिर से मैं उम्मीद कर रहा हूँ कंसिस्टेंट ये भी हैं टी ट्वेंटी I के अंदर, तो टी ट्वेंटी I में आप सूर्या को लगातार कैप्टन बना सकते हो, आपको कुछ अच्छा जरूर करके देते हैं ज़्यादातर। आज के मैच की बात करें, सूर्या फिर से आपको कुछ पॉइंट्स निकाल के डेफिनेटली दे रहे हैं। फर्स्ट बैट आ रही है, कैप्टन की फिर से बढ़िया चॉइस रहेंगे। लास्ट मैच फेल है, बाकी हर मैच में पॉइंट्स निकाले हैं। रिंकू सिंह की बात करें, 99 का एवरेज है ऑस्ट्रेलिया के सामने, बाकी 87 का एवरेज। बहुत ही बेहतरीन बैट्समैन है यार, सबसे बेहतरीन, और बैटिंग थोड़ी सी कम मिलती है लेकिन जितनी भी मिलती है ना यार, इंपैक्टफुल पारी खेल के देते हैं। यहाँ पे देखो लास्ट मैच में टीम फंसी हुई थी, 46 करके दिए, उसके पहले फिनिशिंग टच चाहिए थे, 31 कर दिए।
उसके पहले 22 बनाए, not out not out not out, ज़्यादातर नॉट आउट रहते हैं। बैटिंग अगर थोड़ी सी ज़्यादा मिलती है तो बहुत बढ़िया पॉइंट्स भी निकाल के देते हैं। तो रिंकू सिंह आप रख सकते हो फर्स्ट बैट के अंदर अपनी टीम के अंदर, लेकिन आज मुझे लग रहा है India का टॉप ऑर्डर थोड़ा सा बढ़िया करेगा। आज श्रेयस अय्यर भी अच्छा कर सकते हैं, सूर्य कुमार यादव भी, तो रिंकू के पास उतना मौका नहीं रहेगा, थोड़ा बहुत मिल सकता है, इसलिए ग्रैंड लीग में आप फर्स्ट बैट के अंदर रख सकते हैं। जितेश शर्मा 35 का एवरेज, बीस का ओवरऑल एवरेज है, रिसेंट फॉर्म भी ठीक ठाक है, अच्छे प्लेयर हैं, पंजाब के लिए खेलते हैं आईपीएल के अंदर, और लास्ट मैच में आपने देखा यार अच्छी खासी हिटिंग भी करना जानते हैं। तो जितेश शर्मा को आप इग्नोर ना करें, फर्स्ट बैट अगर आ रही है India की तो जितेश को रख सकते हो, अगर सामने वाली टीम की फर्स्ट बैट है तो फिर वहाँ से आप फिलिप या वेड में से किसी एक को रख सकते हैं। अक्षर पटेल की बात करें, सात मैचेस में तेरह विकेट, यार परेशान कर रहे हैं, पूरी सीरीज में परेशान किया है, एक एक विकेट तो डेफिनेटली हर मैच में निकाला है। तो फर्स्ट मैच सिर्फ विकेटलेस रहे थे, लास्ट मैच में तीन विकेट भी निकाल दिए। तो अक्षर को आप रख सकते हो पीछे बॉलिंग में, क्योंकि पीछे बॉलिंग में अगर आपने ठीक ठाक टारगेट दे दिया तो जो ऑस्ट्रेलिया है वो प्रेशर में आएगा और वहाँ पे स्पिनर्स की विकेट निकालने के चांसेस रहेंगे। बाकी अगर आप पिच से बात करो, क्या पिच से कोई सपोर्ट है? पिच से बिल्कुल सपोर्ट नहीं है, यहाँ पे पिटाई होती है स्पिनर्स की बहुत ज़्यादा। अगर आप थोड़ा सा प्लेयर के अकॉर्डिंग बॉलिंग करते हो, प्लेयर की कमजोरी क्या है उसके अकॉर्डिंग बॉलिंग करते हो, तो ही आप विकेट चटका सकते हो। युजवेंद्र चहल ने इस ग्राउंड पर बहुत सारे विकेट चटकाए हुए हैं। तो अक्षर पटेल को पीछे बॉलिंग आ रही है तो रख रहे हैं। दीपक चहर शुरुआत में स्विंग मिलेगा, लास्ट मैच में भी पिटाई हुई थी शुरू के दो ओवर में, लास्ट में डेथ भी मिल गए दो ओवर्स तो विकेट ले गए। आज के मैच में फर्स्ट बॉल आ रही है, बिल्कुल टीम में रख सकते हो। रवि बिश्नोई सबसे बेहतरीन बॉलर इस सीरीज के, हर मैच में विकेट है और ज़्यादातर पहले ओवर में ही विकेट ले जाते हैं। लास्ट मैच में भी दो तीन विकेट थे, सिर्फ एक ही मिला है। तो रवि बिश्नोई आज के मैच में भी अच्छी चॉइस है, टीम के अंदर रखो। और कैप्टन वाइस कैप्टन तो बैट्समैन को करो तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि बैटिंग सरफेस है, बड़ा स्कोर देखने को मिलेगा। आवेश खान यार लास्ट मैच में अच्छी बॉलिंग की है यार, मैं हमेशा कहता हूँ आवेश खान की बहुत पिटाई होती है, लेकिन लास्ट मैच में बिल्कुल भी इनकी पिटाई नहीं हुई, अच्छी बॉलिंग की। और प्लस पॉइंट क्या है, डेथ टीम देख रही है कि डेथ में आपसे दो ओवर्स हम कराएंगे। जब कोई बॉलर डेथ ओवर्स डाल रहा है, शुरुआत में मान लो पिटाई हो भी गई तो डेथ में जरूर चांसेस रहेंगे कि एक दो विकेट लेके दें। तो आवेश खान को आप रख सकते हो फर्स्ट बॉल के अंदर। मुकेश कुमार बढ़िया बॉलर है, लेकिन थोड़े से विकेट्स कम मिलते हैं और लास्ट मैच में थोड़ी पिटाई भी हुई, विकेट भी नहीं मिला, तो मुकेश कुमार यार ट्राई करना थोड़ा मुश्किल हो पा रहा है। आवेश खान को आप रख सकते हो क्योंकि डेथ टीम इनसे देख रही हो, लास्ट मैच में बढ़िया भी किया है। तो आज के मैच में भी जहां तक मुझे नजर आ रहा है डेथ ओवर एक बार फिर से आवेश खान करते हुए नजर आएंगे। चलिए बाकी यहाँ से किसी को मौका मिलेगा क्या? लगभग सबको मिल गया यार, शिवम दुबे बचे हुए हैं, तो किसकी जगह आप लाओगे? अगर अक्षर पटेल की जगह लाना चाह रहे हो तो ला सकते हो, लेकिन उन्होंने अच्छा किया है। वॉशिंगटन सुंदर दो चॉइसेस बची हैं बची हैं, बाकी सबको तो मौका मिल चुका है। चलिए अब हम दोस्तों बात करेंगे ऑस्ट्रेलिया की पॉसिबल इलेवन और शुरुआत करेंगे यहाँ पे। स्क्रीनशॉट अगर आपको लेना है तो ले सकते हो। ऑस्ट्रेलिया थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट करने को देख रही है पूरी सीरीज़ के अंदर, तो हो सकता है फिर से कोई ऐसा प्लेयर आ जाए जिसके बारे में आप सोच ही नहीं रहे हैं। फिलहाल तो यही है, लास्ट मैच के अकॉर्डिंग चेंजेस होते हैं तो आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड हो जाएंगे। ट्रेविस हेड की बात करें, तीस का एवरेज है India के अगेंस्ट, India के अगेंस्ट बेहतर करते हैं। ओवरऑल देखो दो मैचेस खेले, थर्टी वन थर्टी फाइव, बढ़िया प्लेयर है और थोड़ा बहुत स्कोर आपको करके देते हैं, थोड़ा बहुत करके देते हैं। बॉलिंग तो टी ट्वेंटी आई में नहीं करते, ओडीआई में कुछ ओवर्स डालते हैं। तो ट्रेविस हेड टीम के अंदर रखो। कैप्टन वाइस कैप्टन यार ये भी थोड़े हिटर टाइप के प्लेयर और कब विकेट खो देंगे कहना मुश्किल है। दो मैचेस में तो डिसेंट पॉइंट दिलाएं, आज मुझे लग रहा है थोड़ा सा जल्दी विकेट जा सकता है, तो ट्रेविस हेड टीम में रखो, कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं है। फिलिप की बात करें, तेरह का एवरेज है, ज़्यादा बेहतर इंटरनेशनल मैचेस में किया नहीं है। बीबीएल आ रहा है, बीबीएल में फोड़ देते हैं, यहाँ पे भी फोड़ सकते हैं। किस कंडीशन में? फर्स्ट बैट में। पीछे प्रेशर आता है, विकेट दे जाते हैं, फर्स्ट बैट में प्रेशर नहीं रहेगा, आपको डेफिनेटली कुछ अच्छा करके देंगे। मैकडरमट की बात करें, उन्नीस का एवरेज है, लास्ट मैच में ठीक खेल रहे थे लेकिन उतना बेहतर नहीं कर पाए, प्रेशर में आउट हो गए। अच्छा प्लेयर है और बीबीएल के कुछ जो प्लेयर्स हैं ना, जो बीबीएल में ज़्यादातर अच्छा करते हैं, ऑस्ट्रेलिया उन प्लेयर्स को मौका यहाँ पे दे रही है। तो मैकडरमट का क्या करना है यार, फर्स्ट बैट में रख सकते हो, बाकी मेरी टीम में तो नहीं है। मैं थोड़ा India के बैट्समैन पे ज़्यादा भरोसा करूँगा, थोड़ा बैक करूँगा, India की सरफेस है तो वो ज़्यादा चांस है कि वो ज़्यादा अच्छा करके दें। नेक्स्ट बात करें एरोन हार्डी, बारह का एवरेज है, अच्छा किया है सीरीज़ में और टीम थोड़ा सा मौका भी दे रही है, लगभग तीन ओवर्स के आसपास फिर से मिलेंगे और बैटिंग भी ऊपर है, तो टीम के अंदर बिल्कुल रखो। एवरेज पॉइंट्स तो निकाल ही देंगे, कैप्टन वाइस कैप्टन मत करो, एवरेज पॉइंट डेफिनेटली रहेंगे। टिम डेविड की बात करें यार, सीरीज़ मेरे अकॉर्डिंग तो ख़राब ही है यार, सिर्फ एक मैच में थर्टी सेवन किया, बाकी दो मैचेस में आप स्ट्रगल करके आउट हो गए, एक में जीरो पे आउट हुए। तो आज के मैच में डिफरेंट करना है, फर्स्ट बैट के अंदर टिम डेविड को कर सकते हो। मैथ्यू शॉर्ट नहीं है टीम में, बैटिंग ऑर्डर नीचे हुआ है और बॉलिंग में सिर्फ एक आधी ओवर है, तो ट्राई करने से ज़्यादा मतलब नहीं है यार, मैं मैं नहीं जा रहा हूँ मैथ्यू शॉर्ट के साथ। क्रिस ग्रीन की बात करें, आ, एक मैच खेला हुआ है, कुछ भी नहीं किया लास्ट मैच के अंदर, पूरे चार ओवर्स डाले, विकेट्स नहीं मिले। ये भी बीबीएल वाले प्लेयर हैं, तो आज के मैच में स्पिनर्स को तो वैसे ही नहीं है सपोर्ट, तो ट्राई हम नहीं करेंगे। डॉशूस की बात करें, एक मैच के अंदर तीन विकेट, दो मैचेस के अंदर आ, तीन विकेट टिका लें। लास्ट मैच में डेथ ओवर्स, डेथ ओवर्स में दो ओवर्स इनके पक्का है, डेथ में दो ओवर्स पक्का है, तो कुछ एक दो विकेट तो पक्का है, तो टीम के अंदर रखना फर्स्ट बॉल के अंदर। बैरेंडॉफ बढ़िया बॉलिंग कर रहे हैं, शुरुआत में थोड़ी सी स्विंग जरूर देखने को मिलेगी और टीम के पास ज़्यादा स्ट्राइक बॉलर नहीं है, तो वेरेंडॉफ को फिर डेथ में भी टीम लेके आती है। जनरली डेथ नहीं डालते, लेकिन यहाँ पे डेथ भी इनको डालने पड़ेंगे, तो चांसेस रहेंगे एक दो विकेट फिर से ले जाए। सांगा की बात करें यार, ठीक किया है इन्होंने, लास्ट मैच में दो विकेट ले गए, आज मैं उम्मीद कम कर रहा हूँ कि स्पिनर्स को उतने विकेट्स मिलेंगे, तो फिर सांगा भी मेरी टीम के अंदर नहीं है। मैं ऐसे पेसर्स को रख रहा हूँ टीम में जो थोड़े से डेथ ओवर्स आपको डाल के दें। अब हम दोस्तों बात कर लेते हैं स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन कैसे करना चाहिए। सूर्य कुमार यादव, ऋतुराज गायकवाड़ और ट्रेविस हेड, एकदम सेफ जाना है तो आप ऋतु और सूर्या को कर सकते हो या सूर्या और ऋतु को कर सकते हो, दोनों सेफ है, बढ़िया प्लेयर है। शुरुआत में गायकवाड़ ज़्यादातर ज़्यादा सेफ होते हैं क्योंकि शुरुआत में थोड़ा डिफेंसिव खेलते हैं फिर अटैक करते हैं। सूर्या टी ट्वेंटी आई के कंसिस्टेंट प्लेयर है तो इनके भी चांसेस बने। डिफरेंट करना है थोड़ा सा तो ट्रेविस हेड। बाकी ग्रैंड लीग में आपको करना है जायसवाल, विश्नोई और अय्यर।
ये ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस है। अब हम दोस्तों जीएल में फिक्स प्लेयर्स देख लेते हैं। विकेट कीपर नहीं है भाई फिक्स, जिसकी फर्स्ट बैट आ रही है उसको रख सकते हो, ठीक है। बाकी यहाँ पे हम दोस्तों बात करें बैटिंग सेक्शन से, सूर्य कुमार यादव, ट्रेविस हेड और ऋतुराज गायकवाड़, अक्षर पटेल, एरोन हार्डी और रवि बिश्नोई, ये आपको दिख रहे हैं लगभग छह प्लेयर्स। इनके साथ आप मैक्सिमम टीम में जा सकते हो, आपको एवरेज पॉइंट्स डेफिनेटली निकाल के देंगे। बाकी दोस्तों हम बात कर लेते हैं ट्रंप पिक्स की, आज के मैच में कौन से ट्रंप प्लेयर्स हो सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो बेन डाशूस, फिलिप और यहाँ पे टिम डेविड, रिंकू सिंह, जितेश शर्मा, ये पांच प्लेयर्स हैं, थोड़े डिफरेंट हैं। बाकी लो सिलेक्शन बिग रिवॉर्ड वाला जो स्लाइड है यहाँ पे आप देख रहे हैं, ये किस उसके लिए, ये स्मॉल लीग के लिए। स्मॉल लीग में डिफरेंट करना जितेश शर्मा को रख सकते हो, अच्छा प्लेयर है। लास्ट ईयर अगर आपको आईपीएल याद है तो पंजाब के लिए जब भी मौका मिला यार, मौका कम मिलता है, मौका जब भी मिला है बढ़िया किया है। इसके अलावा श्रेयस अय्यर और फिलिप, ये तीन चॉइसेस हैं डिफरेंट स्मॉल लीग के लिए, आपको डिफरेंट करना है, इनमें से किसी को रख सकते हो या कैप्टन वाइस कैप्टन भी आप सोच सकते हैं। चलिए ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन देखें। शुरुआत करेंगे फर्स्ट टीम के बारे में और यहाँ पे आप देख सकते हो India batting first dominating. India अगर बैटिंग फर्स्ट कर रहा है और डोमिनेट कर रहा है, मतलब वही 200 के आसपास इंडिया स्कोर बना रहा है, तो फिर मैंने अय्यर के साथ गायकवाड़ को वाइस कैप्टन किया है, जायसवाल, सूर्या, जितेश और रिंकू। फिर मैंने इंडिया के ज़्यादा बैट्समैन ले लिए क्योंकि फर्स्ट इनिंग्स में इंडिया के भी कुछ विकेट्स तो गिरेंगे ही, और रिंकू ने तो यार फर्स्ट इनिंग में बहुत अच्छा किया है, जब भी मौका मिला थोड़ा बहुत मिलेगा अच्छा करेंगे। जितेश शर्मा को भी ले लिया है आ, क्योंकि अगर सब प्लेयर आउट हो जा रहे हैं, मतलब खेलने के बाद बैटिंग अच्छी हो रही है और फिर भी विकेट्स गिर रहे हैं, तो सबके पास मौका रहेगा। फिर यहाँ से दो डेथ बॉलर्स को मैंने ले लिया और एक बॉलर इंडिया का मेरे पास है, ठीक है। नेक्स्ट टीम की बात करें, इंडिया अगर बॉलिंग फर्स्ट करके डोमिनेट कर रहा है तो फिर मैंने ट्रेविस हेड को वाइस कैप्टन किया, फिलिप को नहीं लिया, वेड को ले लिया है, क्योंकि फिलिप अगर जल्दी आउट हो गए तो वेड फिर अच्छा कर देंगे। इसके अलावा आरोन हार्डी मेरे पास है, बैरेंडॉफ मेरे पास है, मुकेश कुमार या आवेश खान, आपको जिसको लेना है उसको आप अपनी टीम के अंदर रख सकते हो। नेक्स्ट टीम की बात करें, ऑस्ट्रेलिया बैट फर्स्ट करके डोमिनेट कर रहा है तो ट्रेविस हेड को कैप्टन किया है, विश्नोई को वाइस कैप्टन किया है, टिम डेविड को भी रख लिया, दोनों विकेट कीपर मेरे पास हैं, ठीक है। I hope आप समझ रहे हैं। नेक्स्ट टीम की बात करें, ऑस्ट्रेलिया बॉलिंग फर्स्ट करके डोमिनेट कर रहा है तो फिर मैंने अक्षर को वाइस कैप्टन किया है। हो सकता है कुछ अलग मैच हो जाए और इंडिया के थोड़े जल्दी विकेट्स गिर जाए तो वहाँ पे फिर अक्षर के पास थोड़ी बहुत बैटिंग मिल जाए और पीछे आप देख ही रहे हैं अक्षर बढ़िया बॉलिंग कर रहे हैं। ऋतुराज गायकवाड़ को कैप्टन किया है। नेक्स्ट अब हम दोस्तों बात कर लेते हैं स्मॉल लीग के कॉम्बिनेशन के बारे में। उसके पहले वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लग रहा है तो वीडियो को लाइक करके आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए दोस्तों हम टीम के बारे में डिस्कशन कर लेते हैं, किस प्लेयर को किस कंडीशन में रखा है, कैप्टन वाइस कैप्टन हमारे कौन है। उसके पहले अगर आप टेलीग्राम पे नहीं आए तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक दिया गया है और कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट आपको पिन लिंक दिया गया है, वहाँ से जाके आप टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हो। फाइनल टीम फाइनल अपडेट आपको यहाँ पे मिलेगा। बाकी वुमेन मैचेस भी आ रहे हैं, कोशिश करूँगा मैं ज़्यादा से ज़्यादा मैचेस आपको कवर करके दूँ और टीम आपको टेलीग्राम पे मिलती है तो टेलीग्राम आप ज्वाइन कर लेना। बाकी स्मॉल लीग किस ऐप के अंदर खेलना चाहिए, स्मॉल लीग में मेरा इन्वेस्टमेंट होता है कुबेरा के अंदर, आपको लगातार पता है, विनिंग स्क्रीनशॉट भी आप टेलीग्राम पे देख लेते हैं।
यहाँ पे तीन बैट्समैन तीन बॉलर्स लेने कंपलसरी है। ओपोनेंट जहाँ पे फंसता है ज़्यादातर हम वहीं पे विन करते हैं। दूसरा फ़ायदा क्या है, डुओ भी खेल सकते हो, सिर्फ एक प्लेयर चूज़ करना है, उससे भी आप सारा अमाउंट विन कर सकते हैं। थर्ड चांस क्या है विनिंग का, बहुत सारे तरीके मैं आपको गिना रहा हूँ। थर्ड है लूडो भी आप खेल सकते हो। फोर्थ, यहाँ पे यार कॉन्टेस्ट काफ़ी ज़्यादा आपको सस्ते मिलेंगे, तो बहुत सारे बेनिफिट है कुबेरा में खेलने के। अगर आप खेलना चाहते हैं स्मॉल लीग तो कुबेरा में खेल सकते हो। लिंक आपको इसका भी डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से डाउनलोड करोगे तो hundred rupees sign up bonus भी आपको मिलेगा। चलिए सीधा टीम पे फोकस करें। विकेट कीपिंग सेक्शन से फिलहाल वेड मेरे पास है क्योंकि सीजन अच्छा जा रहा है, अच्छा कर रहे हैं यार, और मौका मिल ही रहा है क्योंकि India ऑस्ट्रेलिया एक्सपीरियंस प्लेयर के साथ नहीं खेला तो विकेट्स उनके गिर रहे हैं, चाहे चेसिंग हो चाहे फर्स्ट बैट आए। वेड की बैटिंग आती है, अच्छा कर देते हैं, तो वेड मेरे पास फिलहाल है। बाकी जितेश शर्मा को आप रख सकते हो फर्स्ट बैट अगर इंडिया की आती है तो, और फिलिपी को फर्स्ट बैट ऑस्ट्रेलिया की आ रही है तो रख सकते हो, ठीक है। फर्स्ट ऑस्ट्रेलिया बैटिंग कर रही है तो या तो आप वेड को रखें या फिलिपी को रखें। मैं फिलहाल वेड पे ज़्यादा भरोसा दिखा रहा हूँ क्योंकि रिसेंट फॉर्म बहुत बेहतर नजर आ रहा है। बैटिंग सेक्शन से बात करें, सूर्या टीम में, ट्रेविस हेड टीम में, अय्यर, गायकवाड़ और जायसवाल, पांचों के साथ मैं जा रहा हूँ। और श्रेयस अय्यर थोड़ा सा ड्रॉप हुए क्योंकि लास्ट मैच में थोड़ा जल्दी आउट हो गए। बाकी रिंकू सिंह फर्स्ट बैट के अंदर डिफरेंट चॉइस होंगे, मैं नहीं जा रहा हूँ। मैकडरमट के साथ भी मैं नहीं जाऊँगा क्योंकि इंडिया की सरफेस से थोड़ा इंडिया के बैट्समैन को ज़्यादा प्रेफर करो। बाकी बैट ऑलराउंडर सेक्शन से बात करें, अक्षर पटेल टीम के अंदर रहेंगे, एरोन हार्डी टीम के अंदर रहेंगे। दोनों बेहतरीन प्लेयर हैं और हार्डी के पास मौका ज़्यादा है, हार्डी के पास अच्छा खासा मौका रहता है। टू डाउन आपको बैटिंग मिल रही है, लगभग तीन से चार ओवर्स आपको मिल रहे हैं और वेड पता नहीं कैसी कैप्टनशिप कर रहे हैं, कई बार इनको डेथ में भी ओवर्स पकड़ा सकते हैं। फर्स्ट ओवर भी शायद इन्होंने ही डाला था जहाँ तक मुझे याद है, लास्ट मैच के अंदर फर्स्ट ओवर इन्होंने ही डाला था, तो जायसवाल ने मेडन ओवर खेला था, ठीक है। और इसके अलावा मैथ्यू शॉर्ट मौका अब थोड़ा कम है, पीछे बैटिंग आ रही है तो ट्राई नहीं कर रहे हैं। बॉलिंग सेक्शन से बात करें, बिश्नोई टीम में, बेहरेनडॉर्फ और डार्शुस टीम में, ठीक है। ये दोस्तों फर्स्ट बॉल ऑस्ट्रेलिया की आ रही है तो फिर मैं इन दोनों बॉलर्स को रख रहा हूँ। अगर फर्स्ट इंडिया की आ रही है तो इंडिया के डेथ बॉलर को हम रखना चाहेंगे, या तो फिर आप आवेश खान को रख सकते हो जो डेथ में ज़्यादातर चांसेस हैं कि डेथ में बॉलिंग करेंगे आवेश खान, ठीक है। या तो फिर आप दीपक चहर को रख सकते हो, ठीक है, जो शुरुआत में ओवर्स डालेंगे। फिलहाल मैं रख रहा हूँ ऑस्ट्रेलिया के बॉलर्स को क्योंकि इनके पास तो ऑप्शन ही नहीं है। इंडिया के पास मुकेश कुमार है, आवेश खान है और दीपक चहर है, जिसमें से दीपक चहर ज़्यादातर शुरुआत में बॉलिंग करते हैं। आवेश और मुकेश कुमार डेथ में डाल सकते हैं एक आध ओवर दीपक चहर। तो एकदम कंफर्म नहीं है कौन डेथ डाल रहा है, बाकी यहाँ से कंफर्म क्योंकि इनके पास तो दो ही स्ट्राइक बॉलर हैं जो डेथ और शुरुआत दोनों करेंगे। कैप्टन किसे किया है? कैप्टन मैंने किया है सूर्य कुमार यादव को। वाइस कैप्टन मैं फिर से अय्यर को बैक कर रहा हूँ, अय्यर को बैक कर रहा हूँ क्योंकि चांसेस है आज के मैच में कुछ अच्छा करके देंगे। अगर आपको सेफ जाना है तो गायकवाड़ रख सकते हो या जायसवाल को भी लोग रख रहे हैं, जायसवाल को मैं प्रेफर करता नहीं हूँ, आप बिल्कुल रख सकते हैं, अच्छा कर रहे हैं, टूर्नामेंट अच्छा जा रहा है, सीरीज अच्छी जा रही है। ट्रेविस हेड भी एक डिफरेंट चॉइस, मैं उनके साथ नहीं जा रहा हूँ, ठीक है। फिलहाल इस तरीके की दोस्तों टीम है। बाकी जो फाइनल टीम रहेगी कंडीशन के अकॉर्डिंग, टॉस के अकॉर्डिंग, वो मिलेगी आपको टेलीग्राम चैनल पे, तो टेलीग्राम पे आ जाना। डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है, कमेंट सेक्शन में भी है। वीडियो अगर आपको पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर सकते हो। चैनल के साथ पहली बार जुड़ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन आप कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट मैच में। Thank you and thank you so much.